भारत समेत दुनिया के 16 देश मिलकर एक नया समझौता कर रहे हैं, RCEP फ्री ट्रेड पार्टनरशिप का। क्या है ये समझौता और इस समझौते को लेकर खास तौर से किसान संगठन विरोध में उतर आए हैं और इसके विरोध की क्या वजह है, इन सब पर बात करने के लिए हमारे साथ राष्ट्रीय किसान मजदूर महासंघ के यूथ विंग के प्रेसिडेंट अभिमन्यु कोहाड़ जी हैं। अभिमन्यु जी, RCEP को अगर हम समझें आसान भाषा में तो वो क्या है और इसको लेकर विरोध क्यों है?
देखिए, RCEP है regional comprehensive economic partnership free trade agreement. ये 16 देशों के बीच हो रहा है। भारत, चीन, South Korea, Japan, Australia, New Zealand और आसियान के 10 देश। इस मुक्त व्यापार समझौते के तहत इन 15 देशों से जो कृषि उत्पाद, दूध उत्पाद और स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के जो प्रोडक्ट्स होंगे, जो उनका आयात किया जाएगा भारत में, उनमें उनमें से 80 प्रतिशत प्रोडक्ट्स पे आयात शुल्क ज़ीरो कर दिया जाएगा। अब हमें समझना ये चाहिए कि जब इस समय बाहर से आने वाले प्रोडक्ट्स पे इंपोर्ट ड्यूटी लगती है, उस समय में भी चाइना ने हमारे पूरे मार्केट को फ्लड कर रखा है अपने प्रोडक्ट से। अगर हम देखें, औरतों की चूड़ियां तक चाइना से आती हैं, जो पतंग उड़ाने का जो मांझा होता है वो चाइना से आता है, जो बच्चों के जन्मदिन पे जो टोपी इस्तेमाल की जाती है वो चाइना से आती है। जब सारी चीज़ें चाइना से आ रही हैं इस समय, जब इंपोर्ट ड्यूटी लग रही है, जब इंपोर्ट ड्यूटी ज़ीरो हो जाएगी तो उस समय चाइना के कितने अधिक प्रोडक्ट्स हमारे मार्केट पे आएँगे और किस तरीके से हमारा मार्केट पूरे तरीके से कोलैप्स हो जाएगा। ये हमें सबसे बड़ा डर है और इसी वजह से सभी किसान संगठन इसका विरोध कर रहे हैं। और आपको एक चीज मैं ये और बता दूँ, जिस तरीके से जब से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होने शुरू हुए और जब से डब्ल्यूटीओ आया, उस समय के बाद से अगर हम देखें, अलीगढ़ से ताले वाली पूरी जो इंडस्ट्री थी वो खत्म हो गई, लुधियाना में जो साइकिल इंडस्ट्री थी वो पूरे तरीके से खत्म हो गई। तो जो ये मुक्त व्यापार समझौते होते हैं या जो डब्ल्यूटीओ की जो टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं, इनसे फायदा सिर्फ विकसित देशों को होता है और विकासशील देशों को लूटा जाता है। तो हमारा इस पे सबसे बड़ा सवाल ये है कि जब ये मुक्त व्यापार समझौता अगर हो गया तो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड से दूध आएगा, चाइना से सेब, सोयाबीन और अन्य प्रोडक्ट्स आएँगे, तो हमारे देश के जो किसान हैं वो अपने प्रोडक्ट्स बिल्कुल भी नहीं बेच पाएँगे। इस समय हमारे देश में सिर्फ 6% किसान अपना प्रोडक्ट्स एमएसपी पर बेच पाते हैं। जब बाहर से इतनी बड़ी मात्रा में सारे प्रोडक्ट्स इंपोर्ट किए जाएँगे, कृषि के प्रोडक्ट्स, दूध के प्रोडक्ट्स, तो हमारे यहाँ पे किसानों को कुछ भी नहीं मिलेगा, हमारे किसानों के प्रोडक्ट्स बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे और हमारे किसानों की आत्महत्या और भी अधिक बढ़ जाएगी। मोदी जी एक तरफ कहते हैं कि वो किसानों की आय दोगुनी करना चाहते हैं, लेकिन मोदी जी जो काम कर रहे हैं और जो खासकर RCEP समझौते पे जो हस्ताक्षर करने वाले हैं, अगर इस पे हस्ताक्षर हो गए तो किसानों की आय की बजाय किसानों की आत्महत्या दोगुनी हो जाएगी।
आपने खास तौर से चीन का नाम लिया कि चीन के उत्पाद किस तरह से भारतीय बाजार में आ रहे हैं, तो चीन से अभी भारत का कोई भी मुक्त व्यापार समझौता नहीं, किसी भी तरह का कोई समझौता नहीं है, लेकिन फिर भी 2017-18 में चीन के साथ जो व्यापार था भारत का वो तिरसठ बिलियन डॉलर का था, जो 10 साल पहले यानी कि 2007-8 में केवल 17 बिलियन डॉलर का था। और इसमें एक सबसे बड़ी बात यह है कि चीन से भारत के लिए आयात बढ़ा है, यानी कि चीन की तरफ से जो वस्तुएं हैं, जो माल है, वो ज़्यादा आया है, हमारे हमारे देश से कम गया है। लेकिन क्या चीन ही सबसे बड़ा खतरा है RCEP को लेकर, जो सबसे बड़ी चिंता की बात है? दूसरी बात यह कि अगर सोलह देशों के बीच एक समझौता होता है तो हाँ, आप जो किसान संगठन है वो इस बात के लिए क्यों डर रहे हैं कि भारतीय किसानों के लिए मुश्किल हो जाएगी? भारतीय किसानों को भी एक नया बाजार मिलेगा बाकी के पंद्रह देशों में, वो क्या अच्छी बात नहीं है इस समझौते में?
देखिए, जो हमारा चीन के साथ अभी ट्रेड है उसमें हमारे देश को साढ़े तीन लाख करोड़ का घाटा है अभी, और जब इंपोर्ट शुल्क बिल्कुल हट जाएगा, आयात शुल्क हट जाएगा, तो ये घाटा और भी अधिक बढ़ेगा। और ची, सिर्फ चीन से ही नहीं, हमें ऑस्ट्रेलिया से भी खतरा है, न्यूजीलैंड से भी खतरा है। अब देखिए, हमारे यहाँ पे 10 करोड़ किसान वो दूध के उत्पादों को बेच के अपना गुजारा करते हैं, अपने परिवार का पेट पालते हैं। लेकिन न्यूजीलैंड की अगर बात की जाए तो न्यूजीलैंड में गाय के या दूध से जुड़े हुए सिर्फ दस हजार किसान हैं और हर किसान के पास पाँच पाँच हजार गायें हैं। तो वहाँ पे दूध एक बिजनेस है, हमारे यहाँ पे आजीविका का एक साधन है। तो हम पूरे तरीके से हमारे किसान बर्बाद हो जाएंगे। जिससे पहले जो हमारा जापान के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुआ, तो जापान ने अपने प्रोडक्ट्स तो हमारे यहाँ पे भेज दिए, लेकिन जो हमारे प्रोडक्ट्स जापान में जाते थे उन्होंने अलग-अलग तरीकों से हमारे प्रोडक्ट्स पर रोक लगा दी। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। जब हमारे यहाँ से आम को भेजा गया जापान में, तो जापान ने उसके ऊपर एक जांच बैठा दी और जांच के बाद उन्होंने कहा कि भाई हमने जांच के बाद पाया कि इसका कलर तो आम जैसा है लेकिन ये आम नहीं है, और उसके बाद हमारे आम सारे वापस भेज दिए और हमारे उन पे एक्सपोर्ट पे जो होता था हमारे यहाँ से उस पे बैन लगा दिया। इसी तरीके के तरीके जो ये विदेशी जो कंपनियां हैं और जो विदेशी लोग हैं वो हमारे सामान पे लगाते हैं और हमारे सामान को वहाँ पे नहीं पहुँचने देते हैं। आपने सवाल उठाया कि भाई हमारे किसानों को भी तो बाजार मिलेगा। देखिए, हम अपने किसानों की तुलना विदेशी किसानों से नहीं कर सकते हैं। हमारे यहाँ पे किसानों को एमएसपी तक नहीं मिलता है और अगर आप विदेशी किसानों की बात करेंगे तो वहाँ पे भारी मात्रा में किसानों को सब्सिडी मिलती है, पूरी
भारत में भारत में सिर्फ छः फीसदी जो फसल है उपज का वो एमएसपी पे बिक पाता है।
बिक पाता है, और जो थोड़ी बहुत सब्सिडी मिलती है हमारे यहाँ पे किसानों को, उसको अधिकारी खा जाते हैं, वो किसानों तक नहीं पहुंचती है। अगर हम अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में लाखों करोड़ों की रुपए की चार तरह की सब्सिडी वहां पे किसानों को दी जाती है। तो हमारे किसान उनके किसानों से कैसे मुकाबला कर पाएंगे? मैं आपको एक उदाहरण और देता हूं। तीन साल पहले से चाइना ने अपने युआन प्रोविंस में दस हजार हेक्टेयर लैंड पे एप्पल फार्मिंग शुरू कर दी और वहां की सरकार वहां के किसानों को पूरे तरीके से सपोर्ट दे रही है, हर तरीके से, उनको फर्टिलाइजर में, उनको पेस्टिसाइड में, उनको सारी नई नई टेक्निक्स देने में। और उसके बाद अब होगा क्या कि चाइना से सेब हमारे यहाँ पे आएंगे और हमारे किसान यहाँ पे मारे जाएंगे। एक दूसरा इसमें विषय और है, जो हमारे यहाँ का जो लैंड पॉपुलेशन रेशो है वो अन्य देशों के मुकाबले बहुत डिफरेंट है। अगर आप अमेरिका की बात करेंगे, वहाँ पे कॉर्पोरेट फार्मिंग होती है, वहाँ पे एक किसान के पास कम से कम हजार से दो हजार एकड़ लैंड होगी। वहाँ पे हवाई जहाज़ों से तो स्प्रे करते हैं वो अपनी फ़सल के ऊपर। हमारे यहाँ पे जो एवरेज लैंड होल्डिंग है वो एक हेक्टेयर, दो हेक्टेयर, तीन हेक्टेयर है। तो लैंड पॉपुलेशन रेशो भी डिफरेंट है, इसलिए हमारे किसानों की तुलना विदेशी किसानों से नहीं की जा सकती है।
दूध उत्पादन में भारत एक अच्छे पोजीशन में है, हाँ, जो सबसे बड़े उत्पादक देश हैं उसमें शामिल है।
जी। जी जी।
भारत में दूध की जो मांग है उसके मुकाबले उसका उत्पादन है।
जी।
फिर आ, ऐसा क्या होगा अगर न्यूजीलैंड से मान लीजिए दूध आने लगा हिंदुस्तान में, तो आप कह रहे हैं कि क्योंकि बाहर जो विदेश के लोग हैं या विदेश में जो सरकारें हैं वो अपने किसानों को सब्सिडी देती हैं जिससे उनकी लागत कम हो जाती है, लेकिन भारत में क्या किसानों की लागत दूसरे देश के जो उत्पाद होते हैं, चाहे आप अनाज की बात करें, सोयाबीन, दूध या कोई और भी उत्पाद, उसमें क्या भारत के किसानों की लागत ज़्यादा होती है बाकी देशों के मुकाबले?
जी। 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 देखिए, लागत तो लगभग लगभग बराबर होती है, उसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। लेकिन हमारे यहाँ पे किसानों को सब्सिडी नहीं मिलती है, जैसा आपने खुद बताया। लेकिन वहाँ पे जो किसान होते हैं उनको सब्सिडी मिलती है, तो उनकी लागत मूल्य अपने आप कम हो जाती है एक तरीके से। तो ये वहाँ के किसानों को फ़ायदा होता है। और अगर आप देखें, अगर हम दूध की ही बात करें, बहुत सारे अखबारों में अलग अलग माध्यमों से ये खबर प्रकाशित करवाई जा रही है पिछले एक दो साल से कि हमारे देश में दूध की जितनी डिमांड है, प्रोडक्शन उससे कम है। ऐसी गलत न्यूज़ वहाँ पे हमारे अखबारों में प्रचारित और प्रसारित कराई जा रही हैं। अभी जब राष्ट्रीय किसान महासंघ की मीटिंग हुई थी, उसमें अमूल के जीएम जयंत मेहता खुद आए थे और उन्होंने बिल्कुल फुल प्रूफ डाटा के आधार पे बताया कि जितना डिमांड है उतना प्रोडक्शन हमारे यहाँ पे दूध का है। आज के दिन हर भारतीय को साढ़े तीन सौ एम एल दूध रोजाना मिलता है, इतना दूध हमारे देश में अभी उपलब्ध है। तो जब विदेश से आएगा, जब न्यूजीलैंड से आएगा, तो अमूल जैसे जो बड़े जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं उनको भी बहुत बड़ा खतरा पैदा हो जाएगा और जो लाखों किसान उनके साथ जुड़े हुए हैं उनको तो बहुत ही बड़ा खतरा हो जाएगा और वो पूरे तरीके से विनाश की तरफ वो बढ़ते चले जाएँगे और किसानों का एक तरीके से पूरा बर्बाद हो जाएँगे किसान।
ठीक है, अब अब एक बात आप और बताइए कि भारत जो है डब्ल्यूटीओ का सदस्य देश है, जिसमें जिसको लेकर भी जो ट्रेड को लेकर जो एक दूसरे देश के बीच जो समझौते होते हैं, जो नियम होते हैं वो लागू हैं, भारत उसका पालन करता है।
जी जी।
तो डब्ल्यू टू डब्ल्यू टी ओ के मुकाबले RCEP में ऐसा क्या होगा जो डब्ल्यू टी ओ के जो नियम है उनसे अलग होगा, और RCEP से फिर इतना डर क्यों जब डब्ल्यू टी ओ पहले से भारत में लागू होता है?
देखिए, डब्ल्यूटीओ में कुछ सेफगार्ड मेजर्स हैं। मान लीजिए डब्ल्यूटीओ के तहत, उसके समझौते के तहत किसी दूसरे देश से हम कुछ कृषि उत्पाद का आयात करते हैं और उसका इंपोर्ट बहुत ज़्यादा हो जाता है, उसका आयात बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो डब्ल्यूटीओ में ऐसे सेफगार्ड हैं कि उसके आयात को कुछ समय के लिए हम रोक सकते हैं या जो ज़्यादा बड़ी क्वांटिटी में माल आ गया उसको हम वापस भी भेज सकते हैं। लेकिन RCEP में ऐसा कुछ भी नहीं होगा। जो समझौता एक बार हो गया वो हो गया, उस पर हम रोक नहीं लगा सकते हैं, उनके माल को वापस नहीं भेज सकते हैं। एक और मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज बताऊँ, डब्ल्यूटीओ में मैक्सिमम इंपोर्ट ड्यूटी रखने का प्रावधान है।
किसी कई प्रोडक्ट्स पे तो 300 परसेंट तक की इंपोर्ट ड्यूटी रखने का प्रावधान है। RCEP में क्या है कि एक बार आपने ज़ीरो अगर कर दी, जो ज़ीरो सरकार करने जा रही है, अभी स्टार्टिंग में 30 परसेंट प्रोडक्ट्स पे करेगी, उसके बाद 15 साल के अंदर 80 परसेंट प्रोडक्ट्स पे कर देगी। एक बार जिस उत्पाद पे इंपोर्ट ड्यूटी ज़ीरो हो गई, उसके बाद आप उसको बढ़ा नहीं सकते हैं। वो ज़ीरो हो गई तो ज़ीरो हो गई। और एक अन्य बात मैं आपको जो बताऊँ, जो इसमें RCEP में जो बहुत सारा शक पैदा करती है, जो सरकार की जो उनकी सोच है उसके ऊपर, RCEP में क्या चर्चा हो रही है? अब तक 27 राउंड मिनिस्ट्रियल मीटिंग्स हो चुकी हैं, लेकिन वो किसी को मालूम नहीं है सरकार उनमें क्या चर्चा कर रही है। और हमारे संविधान के अनुसार जो कृषि विषय है वो राज्य का विषय है। केरल की सरकार ने, उनकी विधानसभा ने काफी समय पहले सेंटर को लिखा था कि आप इसमें क्या बातचीत कर रहे हैं उसके बारे में हमें अवगत कराइए, लेकिन अब तक केरल की सरकार को ये नहीं बताया गया है कि भाई इसमें हम क्या बातचीत कर रहे हैं। तो सरकार एक सीक्रेटिव तरीके से बातचीत कर रही है, जिन लोगों के हित इससे जुड़े हुए हैं इस समझौते से, उनको ही इस बात के बारे में नहीं बताया जा रहा है। इवन हमारी पार्लियामेंट को, जो हमारे लोकतंत्र में सर्वोच्च संस्था है, उसको भी इसके बारे में अवगत अब तक नहीं कराया गया है। उसको भी इससे अब तक बिल्कुल भी कोई अवगत नहीं है। हमारा पार्लियामेंट, पार्लियामेंट के कई सांसदों को पता ही नहीं है कि ऐसा समझौता होने जा रहा है।
ठीक है, तो अब RCEP के खिलाफ किसान जो है प्रदर्शन के लिए किसान संगठन विरोध दर्ज कराने अब सड़कों पर आ रहे हैं। सरकार जिस तरह से इस पूरी पूरे समझौते पर चुप्पी साधे हुए किसी को कुछ नहीं बता रही है कि समझौते में क्या है क्या नहीं है, ये कहा ज़रूर जा रहा है कि किसानों के हितों की रक्षा की जाएगी, उनका ध्यान रखा जाएगा।
जी जी जी।
फिर किसान या आप जैसे जो संगठन है किसानों के, वो कितना इस चीज़ को लेकर निश्चिंत है कि उन प्रदर्शन के बाद सरकार इस चीज़ को समझेगी या इसे लागू करेगी या आपको बताएगी कि वो किस तरह से किसानों की रक्षा कर रही है समझौते में?
देखिए शशांक जी, हमारा जो काम है, हमारी जो जिम्मेदारी है, वो अपना काम करना है। हमारा जो काम है किसानों को इसके बारे में अवगत कराना है, किसानों को जागरूक करना है बड़ी से बड़ी मात्रा में। पहले अभी हम 18 तारीख को लगभग 100 डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स पे प्रधानमंत्री के नाम ज्ञापन देंगे। अभी पहले आवेदन होगा, अगर सरकार आवेदन नहीं सुनेगी तो उसके बाद आंदोलन होगा। 18 अक्टूबर से ही किसान काली पट्टी बाँध के, पूरे देश भर के किसान काली पट्टी बाँध के इसका विरोध करेंगे ज्ञापन देने के बाद। उसके बाद हमारी 13 राज्यों में इसके ऊपर अधिवेशन हो रहे हैं, जिसमें हमारे सभी पदाधिकारी आएँगे, उनको अवगत कराया जाएगा, पैम्पलेट्स के जरिए किसानों को इसके बारे में बताया जाएगा और किसानों को अवगत कराया जाएगा। उसके बाद अगर सरकार उसके बाद भी नहीं मानती है तो हमारी एक बड़ी कोर कमेटी की बैठक होगी और हमने ये तय किया, जो अभी 10 अक्टूबर को मीटिंग हुई थी उसमें ये हमने तय किया कि अगर सरकार नहीं मानती है तो हम बड़े पैमाने पे सभी दूध यूनियन और सभी किसान संगठनों को जोड़ के गाँव बंद आंदोलन को दोबारा से देश में शुरू करेंगे। तो ये हमारा अब तक पूरा इसमें जो हमने स्ट्रेटजी बनाई है, जो रणनीति बनाई है वो है। और मैं आपको एक चीज इसमें और बता दूँ कि जब बीजेपी विपक्ष में थी, जब निर्मला सीतारमण जी विपक्ष में थी, तो 2013-14 में निर्मला सीतारमण जी ने, मुरली मनोहर जोशी जी ने, इन्होंने Indian European free trade agreement के खिलाफ खूब बयान दिए थे और उसका विरोध किया था।
उस समय फिर स्टैंडिंग कमेटी बनी थी, उसमें हमारे लोग भी जाके अपनी बात रख के आए थे और प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के नेतृत्व वाली सरकार ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स की बातचीत पे, डिस्कशन पे रोक लगा दी थी। लेकिन जैसे ही ये सरकार सत्ता में आई, इसके सुर बदल गए और इसने सभी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स पे बातचीत शुरू कर दी। तो सरकार का ये दोगला रवैया भी है जो हमें बहुत परेशान करता है, जिसकी वजह से हम चिंतित होते हैं।
आ, कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री मोदी ने RCEP को लेकर एक बैठक की थी कि RCEP पर कैसे आगे बढ़ा जाए। उसमें हालत ये थी कि कृषि मंत्री तक को नहीं बुलाया गया था।
जी।
कृषि मंत्री को एक दूसरे मंत्री के माध्यम से ये कहना पड़ा था कि बैठक में किसानों के हितों की बात की जाए या किसानों के हितों की रक्षा की जाए। लेकिन जो सबसे बड़ा तबका है जो इस समझौते से प्रभावित हो सकता है, क्योंकि अभी पता नहीं कि इस समझौते में क्या है क्या नहीं, प्रभावित हो सकता है, वो है किसान। और किसानों के लिए जो मंत्रालय है, जो मंत्री हैं, उन्हें ही बैठक में नहीं बुलाया जाता है। जो मुक्त व्यापार समझौता है उनको लेकर भारत में जो एक अभी एक ट्रेंड रहा है, वो ट्रेंड बताता है कि 2015-16 का आर्थिक सर्वेक्षण जो हुआ था उसमें ये पता चला था कि भारत ने तब तक 42 मुक्त व्यापार समझौते किए थे किसी एक देश के साथ या किन्हीं दो देशों के साथ, जिनमें ये आ, समझ आया था, ये ट्रेंड था कि भारत में आयात बहुत होता है, यानी कि अगर भारत किसी देश के साथ व्यापार समझौता करता है, मुक्त व्यापार समझौता, तो उसका भारत पर असर ये पड़ता है कि उस देश से तो भारत में बहुत सा सामान आता है, बहुत सी वस्तुएँ आती हैं, चाहे वो कृषि से संबंधित हो या किसी और चीज़ से, लेकिन भारत से जो निर्यात होता है वो बहुत कम हो जाता है। तो इसीलिए जितने भी मुक्त व्यापार समझौते होते हैं उनमें भारत के लिए वो नेगेटिव जाता है। जैसे कि भारत चीन के बीच एक समझौता हुआ था काली मिर्च और इलायची के निर्यात और आयात को लेकर, जिसके बाद केरल पर इसका बहुत बुरा असर पड़ा। 2015 में श्रीलंका से पंचानवे सौ से लेकर संतानवे पचास डॉलर प्रति टन तक आ, काली मिर्च और इलायची का आयात किया गया इस रेट पर, और जो भारत में उस वक्त कीमत थी वो थी 11,400 डॉलर प्रति टन। हालत ये थी कि उसके बाद वियतनाम से समझौता हुआ और 2011-12 में जो काली मिर्च की जो कीमत भारत में तब थी दो सौ चालीस रुपये, वो 2016 फरवरी में घट गई और हो गई कितनी, वो हो गई अस्सी रुपये प्रति किलो। जो कंपटीशन है उससे रेट गिरते हैं, उससे उपभोक्ताओं को तो फ़ायदा हो जाता है कि भाई कम रेट की चीज़ें आपको मिल जाती हैं, लेकिन जो उसके उत्पादक होते हैं, जैसे भारत में काली मिर्च के जो किसान उत्पादक हुए, उन्हें बहुत घाटा हुआ। तो ये जो डर है, क्या ये जो ऐतिहासिक डर है व्यापार समझौते को लेकर, ये भी एक डर है जो RCEP में आप लोगों को विरोध करने पर, सड़क पर उतरने को मजबूर कर रहा है?
देखिए, अभी तक जो मुक्त व्यापार समझौते हुए, चौदह मुक्त व्यापार समझौते हुए हैं। सबसे पहला हुआ भारत और श्रीलंका के बीच, उसके बाद भारत और चिली के बीच, भारत और आसियान देशों के बीच हुआ, जापान के साथ हमारा अलग से मुक्त व्यापार समझौता हुआ। तो अब तक चौदह मुक्त व्यापार समझौते हुए हैं और उन मुक्त व्यापार समझौते के जो रिजल्ट आए हैं, जो हमारा 2014-15 में जो हमारा एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट था वो बयालीस बिलियन डॉलर के आसपास का था। जैसे जैसे ये लागू होते गए ये सभी मुक्त व्यापार समझौते, तो 2016-17 में दो ही साल बाद वो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट कम होकर 33 बिलियन डॉलर आ गया।
तो जो सरकार के जो भी दरबारी बुद्धिजीवी हैं, जो सरकार को सलाह दे रहे हैं इस चीज़ की कि इससे बहुत फ़ायदा होगा, अरे भाई जो अब तक मुक्त व्यापार समझौते हुए हैं आप उन्हीं का रिजल्ट उठा के देख लीजिए। जब उनसे फ़ायदा नहीं हुआ तो इस समझौते में ऐसा क्या नया है कि जो इस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट से किसानों को फ़ायदा हो जाएगा? और इससे तो बड़ी मात्रा में नुकसान होगा, क्योंकि इस मुक्त व्यापार समझौते में चीन भी शामिल है और चीन जो दूसरे देशों को मार्केट को जिस तरीके से फ्लड करता है अपने प्रोडक्ट से, जो अब तक का अनुभव रहा है, पूरी दुनिया का अनुभव रहा है, वो वहाँ के लोकल बाजार को पूरे तरीके से बर्बाद कर देता है चाइना। तो जो जितने मुक्त व्यापार समझौते हुए उनका रिजल्ट अभी तक नेगेटिव रहा है। किसी एक मुक्त व्यापार समझौते से भी किसान को फायदा नहीं हुआ। तो हमारा सवाल ये है इन बुद्धिजीवियों से, जो सरकारी बुद्धिजीवी हैं, कि इस मुक्त व्यापार समझौते में ऐसा क्या नया है जो इससे किसानों को फायदा होगा? और इसमें तो चीन भी शामिल हो गया है, तो चीन तो पूरे तरीके से हमारे मार्केट को तबाह कर देगा।
ठीक है, अब एक अगर मैं छोटा सा आपसे एक कमेंट ये चाहूँ कि डेयरी उत्पाद के अलावा जो कृषि क्षेत्र है उसमें कौन-कौन से ऐसे उत्पाद हैं या कौन-कौन से ऐसे सेक्टर हैं जिन पर असर पड़ेगा इस RCEP समझौते का?
जी। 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 देखिए, गेहूं है, उसका आयात ऑस्ट्रेलिया से किया जाएगा। उसके बाद फल हैं, सब्जी हैं, दूध जैसा आपने बताया, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के प्रोडक्ट्स हैं। इस पूरे इन सभी सेक्टर्स पे बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ने वाला है। अगर आप उसको मोटा मोटा देखेंगे, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स पे पड़ेगा, दाल, तिलहन, बाकी चीज़ें। उसके बाद आप फल सब्जी पे आ जाइए, दूध पे आ जाइए, गेहूं पे आ जाइए, चावल पे आ जाइए, सोयाबीन भी चाइना बड़ी मात्रा में, चाइना ने सोयाबीन की प्रोडक्शन शुरू की है अपने वहाँ पे, सेब की प्रोडक्शन उन्होंने बड़ी मात्रा में शुरू की है।
हम्म।
तो इन सभी चीज़ों पे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के प्रोडक्ट्स हैं उन पे बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। जो डेयरी से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उन पे सबसे अधिक नेगेटिव असर पड़ेगा।
अभी कुछ साल पहले एक मामला हुआ था कि जब भारत में दलहन यानी कि दालों का उत्पादन ठीक था, जो मांग थी उन उसके मुकाबले सही था, बिल्कुल उसी के अनुरूप था, फिर भी भारत ने कई और देशों से तय सीमा से ज़्यादा दाल का आयात करवाया।
जी।
उससे हुआ क्या कि दाल के दाम कम हुए, जिससे भारत में जो दाल उत्पादक किसान हैं उनको सही कीमत नहीं मिली। ऐसा ही कुछ RCEP में भी हो सकता है। ये डर है किसानों को, किसान संगठन को। ये तो हो गई ये बात कि डर है और नुकसान, नुकसान किसे है, किसानों को है और भी जो सेक्टर हैं डेयरी के, जो छोटे-छोटे डेयरी उत्पादक हैं या डेयरी संचालक हैं, फ़ायदा कैसे हो सकता है RCEP समझौते से?
देखिए, फ़ायदा उन लोगों को होगा हमारे देश में जो एग्री बेस्ड प्रोडक्ट्स का इंपोर्ट करते हैं। क्योंकि मान लीजिए जो अभी कोई भी ऐसी कोई कंपनी है, ऐसी कोई इंडस्ट्री है, वो अगर किसी चीज़ को पचास रुपये पे इंपोर्ट कर रही है, जब इंपोर्ट ड्यूटी जीरो हो जाएगी तो वो उसको चालीस रुपये का मिलेगा, पैंतीस रुपये का मिलेगा, पैंतालीस रुपये का मिलेगा, लेकिन वो बेचेगा उतनी ही अमाउंट पे, तो जो उसका प्रॉफिट है वो प्रॉफिट बढ़ जाएगा। उन लोगों को फायदा होगा जो भारत में खाद्य तेल का इंपोर्ट करते हैं।
तो जो व्यक्ति एग्रो बेस्ड प्रोडक्ट्स का इंपोर्ट करता है उनको सबसे अधिक फ़ायदा होगा और बाकी अन्य किसी को भी फ़ायदा नहीं है। और मैं एक चीज़ पे और कहना चाहूँगा, अभी आपने एक सवाल उठाया था कि भाई एक कंपटीशन बढ़ाने से कंज्यूमर को कम दाम में मिल जाता है। देखिए अभी प्याज का एग्जाम्पल लें हम। सरकार ने प्याज का एक्सपोर्ट बंद किया कुछ समय पहले, क्या कहा कि प्याज के दाम कम आ जाएँगे।
हम्म, हम्म,
उसको लगभग दो तीन हफ्ते हो चुके हैं। तो क्या मार्केट में कंज्यूमर्स को प्याज कम दाम में मिल रहा है क्या?
हम्म,
नहीं मिल रहा है, लगभग उतना ही दाम है। लेकिन किसानों को जो दाम मिल रहा था अपना प्याज बेचने का वो जरूर कम हो गया।
कम हो।
तो रियल जो प्रॉब्लम है, जो इसकी जो महँगाई की जो प्रॉब्लम, जो समस्या है, वो है बीच में बैठे हुए दलाल।
हम्म,
क्या सरकार में इतनी हिम्मत है, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, कि उन दलालों पे कार्रवाई कर पाए?
हम्म,
नहीं है वो हिम्मत। ये करते क्या है कि महँगाई को कम करने के नाम पर किसान को बिल्कुल मार देते हैं, किसान को उसके दाम कम कर देते हैं जो उसकी फसलों के दाम उसको मिलते हैं। तो इसीलिए किसानों की आत्महत्या लगातार बढ़ रही है और इसीलिए 2015-16 के बाद से वर्तमान सरकार ने जो किसानों की आत्महत्या के आंकड़े थे वो भी प्रकाशित करने बंद कर दिए हैं।
बिल्कुल। तो आंकड़ों का तो जो खेल है वो एक अलग मामला है, चाहे किसानों की आत्महत्या के मामले हो चाहे बेरोजगारी के मामले हो, सरकार सबके आंकड़े छुपाने की कोशिश कर रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार का ये दावा है कि RCEP से किसी भी हित को, चाहे किसानों का हित हो या किसी और सेक्टर के, उस सेक्टर के किसी होल्डर का हित हो, वो सुरक्षित रहेगा। लेकिन फिर भी सरकार ना तो किसी राज्य सरकार को इस समझौते में क्या होने वाला है वो बता रही है, न किसानों के संगठनों को ये बता रही है। यहाँ तक कि किसी को भी अभी तक ये नहीं पता कि RCEP के समझौते में होने क्या वाला है, समझौते के नियम क्या हो सकते हैं, समझौते का जो दिशा निर्देश है वो क्या होगा। खैर, RCEP को लेकर जो डर है किसान संगठनों में और किसानों में, उसको लेकर अब प्रदर्शन, विरोध प्रदर्शन लगातार शुरू हो रहे हैं और अब देशव्यापी प्रदर्शन की तैयारी हो रही है जो 18 तारीख से शुरू होगा। देखना ही होगा कि सरकार अब भी क्या RCEP के समझौते को इसी तरह से गुपचुप तरीके से करेगी या इसमें पारदर्शिता लाएगी और ये तय करेगी, ये सुनिश्चित करेगी कि भारत में जो पुराना इतिहास है मुक्त व्यापार समझौते को लेकर, उस तरह का कुछ RCEP में नहीं होगा जिसका डर लगातार लोगों को सता रहा है। अभिमन्यु, बहुत बहुत आपका शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। शशांक पाठक, स्वराज एक्सप्रेस।